किसान भाइयों, आज की जो हमारी वीडियो है, यह वीडियो फटेरा को लेकर है। हमारी जो धान की फ़सल है, इसमें हमें फटेरा का प्रयोग कब करना चाहिए? किसान भाइयों, जब हमारी धान की फ़सल 20 से 25 दिन की हो जाती है, तब हम अच्छे अच्छे ग्रोथ प्रमोटरों और कीटनाशकों का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, ताकि हमारी जो धान की फ़सल है, इसमें इसी समय पे कीटों का प्रकोप जो है बहुत तेज़ी से होता है और हमारी जो धान की फ़सल है उसको रोक देता है। जब कीटों का प्रकोप होता है, धान की फ़सल रुक जाती है तो उसकी ग्रोथ भी रुक जाती है। कीटों का प्रकोप अगर आपकी धान की फ़सल में हो चुका है तो उसको नियंत्रण में शुरू में लाया जा सकता है। अगर आप शुरू में ध्यान ना देकर कीटों का प्रकोप को ध्यान में नहीं देते हैं तो कीटों का प्रकोप बढ़ जाता है और धान की फ़सल को ग्रोथ को रोक देता है। और फिर उसके बाद उसका कोई भी हम उर्वरक का या कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो उसका हमें कोई भी फ़ायदा नहीं होता। तो आज पूरी जानकारी देंगे कि फटेरा का प्रयोग हमें क्यों करना चाहिए, कब करना चाहिए और उसकी सही मात्रा के बारे में जानकारी देंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी दबा लीजिए, जिससे कि आपको खेती संबंधी अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ़ तो बात करते हैं फटेरा की। फटे, फटेरा असल में है क्या चीज़? किसान भाइयों, फटेरा को बहुत सारे लोग ग्रोथ प्रमोटर के तरह भी प्रयोग में लाते हैं। सबसे पहली बड़ी बात तो हम ये निकाल देना चाहते हैं कि बहुत सारे जो हमारे किसान भाई हैं, उनके दिमाग में एक वहम चलता है कि फटेरा को यूरिया या किसी उर्वरक के साथ प्रयोग करेंगे तो ये हमारी जो फ़सल है उसको में उसमें ग्रोथ प्रमोटर की तरह प्रयोग करता है। तो किसान भाइयों, ये कोई ग्रोथ प्रमोटर नहीं है, ये कीटनाशक है, दानेदार कीटनाशक, जो कि हमारी फ़सल के लिए जो कीट लग जाते हैं, जैसे कि शुरुआती दौर में इसमें कीटों का प्रकोप, पत्ती लपेट, तना छेदक तरह तरह की इल्लियों का प्रयोग शुरू हो जाता है। और इनके लिए शुरुआती दौर में 20 से 25 दिन की जब हमारी धान की फ़सल हो जाती है तो इस समय पे जो पत्ता लपेट है, वो बहुत ही तेज़ी से हमारी धान की फ़सल में लगना चालू हो जाता है। उसके लिए फटेरा एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। किसान भाइयों, फटेरा की बात करें तो 20 से 25 दिन की अगर आपकी धान की फ़सल है तो आप इस समय फटेरा का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इसी समय पे आपकी जो धान की फ़सल में जो कीट हैं, उनका प्रकोप बढ़ता है। तो फटेरा का प्रयोग किसान भाइयों, आपको चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से फटेरा का प्रयोग करना है। किसान भाइयों, ध्यान रखना है, फटेरा का प्रयोग या तो आप बालू या रेत में मिला के कर सकते हैं या फिर आप किसी खाद उर्वरक में मिला के इसको डाल सकते हैं। फटेरा की मात्रा चार किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको धान के लिए लेनी है। ध्यान रहना, जब भी खेत में पानी हो हल्का हल्का, तभी आपको इसका प्रयोग करना है। फटेरा का प्रयोग पानी होते हुए खेत में ही करना, सूखे खेत में बिल्कुल भी नहीं करना है। रेत या खाद उर्वरक में मिला के आप फटेरा का प्रयोग कर सकते हैं। शुरुआती दौर में लगने वाले कीटों पे बहुत ही अच्छा फटेरा काम करता है। कीटों का प्रकोप कम होगा तो हमारी जो धान की फ़सल है, वो विकास अच्छा करेगी, अच्छी ग्रोथ करेगी और अच्छे कल्ले निकलेंगे। कीटों के प्रकोप को हम अगर रोक लेते हैं तभी हमारी धान की फ़सल अच्छी ग्रोथ करती है। कीटों पर ध्यान नहीं देते हैं तो हमारी जो धान की फ़सल की ग्रोथ है वो बिल्कुल रुक जाती है। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी जान, दी गई जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटी दबा लीजिए। धन्यवाद।